हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में एक बिल्कुल आसान सी नई रेसिपी जिसमें मैं बनाने जा रही हूँ चीज़ी गार्लिक पोटैटो बाइट्स। इसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यमी बनती है। इसको बनाने के लिए एक फ्राइंग पैन ले लीजिए जिसमें आपको वन टीस्पून ऑयल गर्म कर लेनी है और जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसमें वन टीस्पून ज़ीरा डालना है साबुत और ज़ीरा को थोड़ा क्रैकल हो जाने देना है। कुछ यहाँ पे एक से डेढ़ मिनट लगेगा ज़ीरा को क्रैकल होने में, तो आप इसको लगातार स्टर करते रहें जब तक ये क्रैकल होकर तेल में इसका अपना फ्लेवर नहीं छोड़ दे। जैसे ही ज़ीरा क्रैकल हो जाती है ना, आपको यहाँ पे लहसुन डालनी है ग्रेट कर कर। तो यहाँ पे चार पाँच पीस लहसुन की कलियाँ ली मैंने बड़ी साइज़ की और उसको मैंने ग्रेट कर कर यहाँ पे डाल दिया है। ज़ीरा के साथ में इसको मैं फ्राई कर ले रही हूँ और जैसे ही लहसुन का कलर गोल्डन होगा इसमें हम लोग चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पे दो टीस्पून मैं इसमें कुटी हुई मिर्चें डाल रही हूँ या चिली फ्लेक्स, बस इससे अच्छा फ्लेवर आ जाएगा इसलिए यहीं पे डाल देना है आपको। और लहसुन के साथ में कुछ सेकंड इसे भी आपको सौते कर लेना है। जैसे ही मिर्चों का कलर निकलने लगेगा ना, इसमें आपको एक कप पानी डालनी है, तकरीबन 150 ml पानी डालकर इसको आपको स्टर कर देनी है और इसमें उबाल आने का वेट करना है। जैसे ही पानी में बॉयल आने लगेगा आपको लेना है 100 ग्राम चावलों का आटा। यहाँ पे राइस फ्लावर ले रही हूँ मैं, जो कि मैंने घर पे बनाया है। 100 ग्राम मैंने कच्चा चावल लिया जिसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया। उसके बाद में थोड़ा उसको साफ़ कपड़े में बांध दिया और जब इसका पानी ख़त्म हो गया, मॉइस्चर ख़त्म हो गया, तो उसको ग्राइंड कर कर मैंने यहाँ पे पाउडर बना लिया है और यही पाउडर राइस मैंने इस्तेमाल करी है। आप इज़िली घर पे इसे बना सकते हैं, नहीं तो आप रेडीमेड ले सकते हैं। तो ये चावल का आटा आपको 100 ग्राम लेना है, इसमें डाल देनी है और लगातार स्टर करते रहना है बिना रुके। जैसे ही आप इस पानी में डालेंगे, गर्मा गर्म पानी में ये बिल्कुल अच्छे से कुक हो जाएगा और बहुत अच्छा डो जैसा बन जाएगा। तो अब जब ये सिमटने लगा है, इकट्ठा एक जगह पे आ रहा है, तो फ्लेम ऑफ कर रही हूँ मैं और क्योंकि ये गर्म है इसको फ़ौरन ही बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको थोड़ा थोड़ा ठंडा कर लेंगे। तो स्पैचुला से इस तरह से लगातार चलाती जा रही हूँ मैं, जिसके इससे इसके छोटे छोटे टुकड़े हो गए हैं और ये बहुत ही अच्छा ठंडा हो जाएगा। फिर इस तरह से आपको इसको बोल में निकाल कर ठंडा कर लेना है, जिससे ये ईज़िली ठंडा हो जाता है। और जब तक आपका हाथ इसको टच नहीं कर पाए तब तक आप इसको रूम टेम्परेचर पे आने दीजिए, ठंडा होने दीजिए। देखिए अब मैं इसको टच कर पा रही हूँ हाथों से, तो अब मैं इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करूँगी। तो अभी तक मैंने इसमें नमक नहीं डाली थी, तो अब यहाँ पे एक और एक चौथाई चम्मच नमक डाल रही हूँ मैं। और इसके साथ ही मैं इसको अच्छा फ्लेवर देने के लिए बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डाल रही हूँ इसमें। इसके साथ ही Potato Bites के लिए मैं इसमें आलू ले रही हूँ जो कि आधा के जी है। तो हाफ़ के जी आलूओं को मैंने बॉयल कर लिया, उसके बाद में इसका छिलका उतार कर इसको ग्रेट कर मैश कर लिया मैंने। और इसके साथ ही इसको चीज़ी फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें थोड़ा चीज़ भी डाल रही हूँ। तो एक कप मैंने ग्रेट कर कर चीज़ डाली है। दो टेबल स्पून इसमें मैं डालूँगी कॉर्नफ्लावर, जिससे इसको अच्छा बाइंड मिले और जो भी मॉइस्चर होगा ना वो ड्राई हो जाएगा, ये ख़त्म कर देगा, इससे बंध जाएगा और बाइंड पकड़ लेगा। आप सारी चीज़ों को इकट्ठा मिला दीजिए और असेंबल कर दीजिए। अगर ये मिक्सचर आपके हाथों को लगता है तो एक चम्मच आप इसमें ऑयल डालें और ऑयल डालकर इसको अच्छे से गूँथ लीजिए और ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और बहुत ही अच्छा डो बन जाएगा। तो देखें ये डो जो है हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको हमें बोर्ड पे लेना होगा। तो सबसे पहले थोड़ा सा हाथों को तेल लगा लीजिए, ग्रीसी बना लीजिए जिससे ये आपके हाथों में चिपके नहीं, और बोर्ड पे भी थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है। अब इसका पूरा मिक्सचर को आपको बोर्ड पे लेना है। इसको दो इक्वल हाफ्स में कट कर लेनी है पहले नाइफ़ से, और उसके बाद में एक हिस्सा लेना है और इसको इसके ऊपर रोल कर देना है। अब फर्दर इसके तीन हिस्से हमें करने हैं और अब एक हिस्सा वापस से लेना है और इसको हमें रोल करते हुए सिलेंड्रिकल शेप का बड़ा और पतला बना लेना है। इस तरह से लगातार रोल करते रहें, ध्यान इस चीज़ का रखें कि ये बीच से टूटे नहीं। तो यहाँ पे देखें इतना बड़ा रोल ये बन गया है। इस तरह की इसकी थिकनेस होनी चाहिए। और अब नाइफ़ में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और इस तरह का रोल करने के बाद में आपको बस इसके पीसेस कट कर लेने हैं बाइट साइज़ के, और बस इतना बड़ा हमें इसको रखना है और इसको रोल करते हुए इसको शेप दे देना है, इवन आउट कर लेना है। और इसी तरह से आपको सारे Potato Bites बनाकर तैयार कर लेने हैं। इस तरह से बहुत छोटे से दिखते हैं, प्यारे से दिखते हैं और बनाने में भी बहुत आसान है। अब इसको हमें नेक्स्ट स्टेप में फ्राई करना है। इस पॉइंट पे आप इसको मेक एंड फ्रीज़ कर सकती हैं फ्रेंड्स। आप चाहें तो इसको क्या कर सकते हैं कि एयर टाइट बैग में, जिपलॉक बैग में या फिर किसी बॉक्स में, कंटेनर में डालकर इसको फ्रीज़र में रख सकते हैं और फ्रीज़ कर सकते हैं और जब भी मर्ज़ी हो निकाले, फ्राई करें। मैं यहाँ पे फ्राई कर कर आपको दिखा रही हूँ, जिसके लिए आपको तेल जो है बहुत अच्छा गर्म कर लेना होगा। बिल्कुल स्मोकिंग हॉट खौलता हुआ तेल होना चाहिए इस चीज़ को फ्राई करने के लिए, तभी आपके Potato Bites अच्छे बनेंगे। अगर आपने कम तेल में, कम गर्म किया हुआ तेल में डाल दिया तो ये टूट कर चूर हो जाएंगे और ये अच्छे नहीं बन पाएंगे। तो आपको इसको फ्राई करने के लिए तेल को बहुत अच्छा गर्म कर लेना है और डाल देना है। डालने के बाद में ये खुद ही इस तेल में सेटल आउट होने लगेगा और तेल का टेम्परेचर कम हो जाएगा और ये बहुत ही अच्छा सिकता जाएगा। गरम तेल में डालने से ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी फ्राई होगा और इसको फ्राई करने का सही तरीका है गरम तेल में ही फ्राई किया जाएगा। तो बस देखें ये अब छूटने लगा है और फ्लोट करने लगा है तेल में। हल्का हल्का स्टर कर दीजिए जिससे ये बहुत अच्छे से हर तरफ से सिक जाएगा इसमें। और देखें आपको ज़्यादा नहीं डालना है, ओवर क्राउडेड कर कर हल्का डालना है। तो ये देखें बहुत ही अच्छा कलर आ गया है, बिल्कुल गोल्डन है और बहुत ही क्रिस्पी हुआ है। ऊपर से ये बहुत क्रिस्पी है, अंदर से चीज़ का फ्लेवर है और बहुत ही ऊपर से क्रिस्पी और चीज़ी ये Potato Bites बनकर तैयार होता है, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। तो स्टार्टर की तरह पे आप इसको खा सकते हैं फ्रेंड्स, चाय टाइम पे ले सकते हैं, बहुत अच्छी लगेगी, बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी।
ये देखें, बिल्कुल मैंने इसको निकाल लिया है स्ट्रेनर पे और अब मैं इसको टिश्यू पेपर पे निकालूँगी जिससे बचा कुछ ऑयल अब्जॉर्ब हो जाएगा और ये बेहतरीन सा क्रिस्पी Potato Bites तैयार हो जाएगा जो कि खाने में बड़ा मज़े का लगेगा। इसी तरह से आपको सारे फ्राई कर लेने हैं। तो नेक्स्ट बैच भी मैंने इसी तरह से डाली है और डाल कर मैंने इसको यहाँ पे फ्राई कर लिया है। सारे हमारे फ्राई होकर तैयार हो चुके हैं। तो बस अब मैं इसको निकालती हूँ और गर्मा गर्म इसको मैं सर्व करती हूँ। आप चाहे तो इसको ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं या केचप के साथ में खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा मज़े की लगती है। तो एक बार आप भी कुछ अच्छा नया डिफरेंट सा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब आपको कुछ अलग सा बनाने का दिल हो रहा है तो आप ये क्रिस्पी चीज़ी Potato Bites ज़रूर एक बार ट्राई करें। बच्चे हो या बड़े, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, बनाकर दीजिएगा, आपको सभी को बहुत अच्छा लगेगा। तो अगर से मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूँगी मैं इसी तरह की बहुत ही धमाकेदार दिलचस्प रेसिपी लेकर नेक्स्ट टाइम। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.